हेलो, नमस्कार दोस्तों, Vedant Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। प्यारे प्यारे मित्रों, आप कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और खतरनाक तरीके से पढ़ रहे होंगे। आ जाओ लाल और लालियों, हम पढ़ रहे हैं भारत के भौतिक प्रदेश। हम क्या पढ़ रहे हैं? भारत के भौतिक प्रदेश, और उसमें एक टॉपिक चल रहा है अपना, अंतिम कगार पे है। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि हम भारत के भौतिक प्रदेशों में अंतिम स्टेज पे है, मतलब लास्ट पड़ाव पे है भाई, है ना। तो अपना इससे जस्ट पहले वाली क्लास में हमने क्या पढ़ा पता है कुछ आपको? हमने पढ़ा भारत के द्वीपीय प्रदेश। तो भारत के द्वीपीय प्रदेश कितने हैं मेरे लाल और लालियों? दो है। भारत के द्वीपीय प्रदेश है दो। एक तो है बंगाल की खाड़ी की तरफ द्वीपीय प्रदेश और एक है अरब सागर की तरफ द्वीपीय प्रदेश। तो दोस्तों हमने बंगाल की खाड़ी का पढ़ना शुरू किया था। हमने क्या पढ़ना शुरू किया था? हमने बंगाल की खाड़ी का पढ़ना शुरू किया था। बंगाल की, बंगाल की खाड़ी के द्वीप, बंगाल की खाड़ी के द्वीप पढ़ना शुरू किए थे हमने। तो बंगाल की खाड़ी के द्वीपों को भी तो मैंने दो भागों में बांटा था। अरे बंगाल की खाड़ी के द्वीपों को भी मैंने दो भागों में बांटा था। देखो ये है बंगाल की खाड़ी, ये क्या है? ये है भाई बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी। तो बंगाल की खाड़ी के द्वीप पढ़ रहे हैं ना, तो एक तो है तट के निकट वाले द्वीप, एक तो है तट के निकट वाले द्वीप और एक है तट से दूर वाले द्वीप। तो दूर वाले द्वीप थे उसमें आया था अंडमान निकोबार द्वीप समूह, वो हमने पढ़ लिया। तो प्यारे दोस्तों आप सबकी जानकारी में होना चाहिए कि बंगाल की खाड़ी में आने वाले द्वीप दो प्रकार के हैं। एक तो है तट के निकटवर्ती द्वीप और एक है तट से दूरवर्ती द्वीप। मतलब जो अपनी सीमा के पास में है उसे बोलेंगे तट के निकट वाले द्वीप, और अपनी सीमा से जो दूर है उसे बोलेंगे दूरवर्ती द्वीप। तो दूरवर्ती द्वीपों में हमने क्या पढ़ा दोस्तों पिछली क्लास में? पिछली क्लास में हमने पढ़ा मित्रों अंडमान निकोबार द्वीप समूह पढ़ लिया, पूरा डिटेल पढ़ लिया। अब हम क्या पढ़ेंगे? बंगाल की खाड़ी के निकटवर्ती द्वीप, मतलब बंगाल की खाड़ी के तट के निकटवर्ती द्वीप पढ़ेंगे भाई। बंगाल की खाड़ी के तट से दूरवर्ती, तट से दूरवर्ती में हमने क्या पढ़ा? तट से दूरवर्ती में हमने पढ़ा दोस्तों अंडमान निकोबार द्वीप समूह। क्या पढ़ा? अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार द्वीप समूह।
इसकी चर्चा हमने कर ली थी, ये हमने पढ़ लिया अंडमान निकोबार द्वीप समूह तट से दूर वाले, और अब है तट के नजदीक वाले। तट के नजदीक वाले हम पढ़ेंगे। अब क्या पढ़ेंगे? अब हम पढ़ेंगे तट के नजदीक वाले। तट के नजदीक वाले, तो तट के नजदीक में कौन आएगा भाई? तट के नजदीक में आएगा जैसे इधर बंगाल की खाड़ी में बहुत सारे द्वीप है। एक तो है न्यू मूर द्वीप, एक है सागर द्वीप, एक है वहीलर द्वीप, एक है हरिकोटा द्वीप और पंबन द्वीप, कच्छादीव द्वीप, अनेक सारे द्वीप है। तो पहले मैं सभी द्वीपों को आपके सामने चित्र में लोकेट करूंगा। हम कैसे पढ़ते हैं आपको पता है? हम चित्र में डिनोट करके पढ़ते हैं। और हम क्या पढ़ते हैं? इस भूगोल को पढ़ाई ऐसे जाता है। प्यारे मित्रों, यदि आप लोगों ने आपके स्कूली जीवन में भूगोल को चित्र बना बना के पढ़ा होता तो आज इस दुनिया में सबसे सरल सब्जेक्ट भूगोल होता, क्योंकि स्कूलों में टीचर लोग खड़े होके नहीं पढ़ाते, रीडिंग करवा देते हैं बस। गोदावरी नासिक से जा रही है, कर्नाटक आंध्र प्रदेश होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर रही है, बस ऐसे रीडिंग करवा देते हैं। महाबलेश्वर से निकल रही है। अब ये बताओ तो सही कौन कौन से राज्यों से गुजर रही है, कैसे इसका बहाव है, ये डेल्टा बना रही है या एस्चुरी बना रही है। यदि स्कूली टाइम में टीचरों ने आपको भूगोल को चित्रात्मक रूप में पढ़ाया होता तो आज तो आप कतई जहर इंसान होते, सही है ना? इसलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं कतई जहर तरीके से। तट के नजदीक वाले द्वीप को हम देखते हैं चित्र में। यह है दोस्तों अपना चित्र, इसको थोड़ा मैं जूम कर लेता हूं और इसके अंदर हम देखेंगे। फिर इसके अंदर आ जाओ दोस्तों आप, ठीक है। इसमें अपना पहला द्वीप तो है पश्चिमी बंगाल। पश्चिमी बंगाल और बांग्लादेश की सीमा पे है। यहाँ पे एक द्वीप है, इस द्वीप का नाम है न्यूमूर द्वीप। एक द्वीप है यहाँ पे, उसका नाम है सागर द्वीप। एक द्वीप है यहाँ पे, उसका नाम है वहीलर द्वीप। और दोस्तों एक आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पे एक द्वीप है। देखो ये द्वीप है ना, न्यूमूर द्वीप, बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल की सीमा पे है। और सागर द्वीप, इसके नाम बाद में लिख दूं, पहले ये समझा दूं मैं आपको। चलो आ जाओ, यहाँ पे है श्री हरिकोटा द्वीप और यहाँ पे है पंबन द्वीप और यहाँ पे है कच्छादीव द्वीप। सारे के नाम लिख दूं क्या? लिख दो साहब, आ जाओ। तो ये कौन सा द्वीप है? ये द्वीप है न्यूमूर द्वीप, न्यू मूर, ये द्वीप है न्यूमूर द्वीप, सही है ना? तो बताओ दोस्तों ये न्यूमूर द्वीप कहाँ है? ये न्यूमूर द्वीप पश्चिमी बंगाल प्लस बांग्लादेश की सीमा पे है।
पश्चिमी बंगाल प्लस बांग्लादेश, इस दोनों की सीमा पे है ये। साफ़ दिख रहा है? बिल्कुल साफ़ दिख रहा है। तो आ जाओ फिर, ये है सागर द्वीप। ये कौन सा द्वीप है? ये द्वीप है मेरे दोस्त सागर द्वीप। कौन सा द्वीप है ये? सागर द्वीप। ये सागर द्वीप कहाँ पड़ता है भाई? सागर द्वीप तो पड़ता है पश्चिम बंगाल में। कहाँ पड़ता है ये? ये पड़ता है, यहाँ लिख दूं, पश्चिमी बंगाल में। ये पड़ता है पश्चिम बंगाल में। साफ दिख रहा है? ठीक है, साफ दिख रहा है। यहाँ पे आता है श्री हरिकोटा द्वीप, वो श्री हरिकोटा नहीं, व्हीलर द्वीप। यहाँ पे आता है व्हीलर द्वीप। कौन सा द्वीप? व्हीलर द्वीप। तो व्हीलर द्वीप बताओ दोस्तों कहाँ पड़ता है? व्हीलर द्वीप पड़ता है ओडिशा का एक बहुत बड़ा शहर है, उसका नाम आपने सुना होगा मेरे दोस्तों, उसका नाम है भुवनेश्वर। तो भुवनेश्वर ओडिशा राज्य का भुवनेश्वर शहर है, उसके तटवर्ती इलाकों में एक द्वीप है, वो द्वीप है व्हीलर द्वीप, ठीक है। और यहाँ पे एक द्वीप आता है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पे पड़ता है। इस द्वीप का नाम है दोस्तों श्री हरिकोटा द्वीप। क्या नाम है इसका? इसका नाम है श्री हरिकोटा द्वीप। श्री हरिकोटा द्वीप। इस हरिकोटा द्वीप से क्या होता है? उपग्रहों का प्रक्षेपण किया जाता है। उपग्रह क्या होते हैं? अरे सैटेलाइट लॉन्चिंग सिस्टम है ये। सैटेलाइट क्या है? सैटेलाइट जैसे हमारे भारत ने, आपको पता हो तो 2019-20 में एक अभियान भेजा था, उसका नाम था चंद्रयान प्रथम, जिसका लैंडर क्या था? विक्रम था, है ना भाई। रोवर क्या था? वो सारा अलग अलग नाम है। जैसे चंद्रयान प्रथम कहाँ से भेजा गया? वो यहीं श्री हरिकोटा द्वीप से भेजा गया। चंद्रयान टू कहाँ से भेजा गया? वो भी यहीं से भेजा गया, ठीक है। और एक द्वीप आता है दोस्तों यहाँ पे, उसका नाम है पंबन द्वीप। का नाम क्या है? पंबन, पंबन द्वीप है इसका नाम। और यहाँ पे एक द्वीप है, उसका नाम है कच्छादीव द्वीप। क्या नाम है दोस्तों? के ए हाँ, यहाँ पे यार दिखेगा नहीं, इधर लिख देते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये द्वीप है ना, इधर वाले इलाके में बंगाल की खाड़ी में आएगा कच्छादीव द्वीप, कच्छादीव द्वीप।
तो मित्रों, हमने कुछ द्वीपों की लोकेशन दर्शाई है और ये द्वीप कहलाते हैं बंगाल की खाड़ी के निकटवर्ती द्वीप। क्या है? बंगाल की खाड़ी के निकटवर्ती द्वीप। आपसे पूछे बताओ बंगाल की खाड़ी के दूरवर्ती द्वीप कौन कौन से हैं, तो आप कहोगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी का दूरवर्ती द्वीप है। बताओ अंडमान में कितने बड़े द्वीप है? अंडमान में मुख्यतः चार बड़े द्वीप है, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान, छोटा अंडमान। आपसे पूछे निकोबार में मुख्यतः कितने बड़े द्वीप है? तीन बड़े द्वीप है। कौन कौन सा? कार निकोबार, महान निकोबार, छोटा निकोबार। ठीक है, वो तो हमने पढ़ लिया। और अपनी हेडिंग क्या चल रही है दोस्तों? अपनी हेडिंग चल रही है बंगाल की खाड़ी में स्थित तटवर्ती द्वीप। क्या हेडिंग चल रही है अपनी? अपनी हेडिंग चल रही है बंगाल की खाड़ी के, बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती द्वीप, बंगाल की खाड़ी के तट के निकट वाले द्वीप, निकटवर्ती द्वीप, निकटवर्ती द्वीप। सही है क्या? बिल्कुल सही है। कहाँ सही है? ये देखो सही है। ये बंगाल की खाड़ी है और ये तट पे है। और अब हम शुरू करते हैं इस सभी द्वीपों के एक एक करके इसकी कहानी लिखना शुरू करते हैं। भाई किस द्वीप की क्या लोकेशन है और कौन सा द्वीप है, इसकी क्या विशेषता है, वो हम एक एक करके शुरू करते हैं। प्यारे विद्वानों, प्यारे साथियों, आ जाओ अगले पेज पे आ जाओ, यहाँ आओ भाई। अपना पहला द्वीप है, उसका नाम है दोस्तों न्यू मूर द्वीप। क्या है? न्यू मूर द्वीप। कौन सा द्वीप है ये? न्यू मूर द्वीप। तो न्यू मूर द्वीप की कहानी क्या है दोस्तों? ये न्यूमूर द्वीप भारत और बांग्लादेश के मध्य अभी विवादित द्वीप है। जैसे देखना, आपको पता है ये आ रही है गंगा नदी। कौन सी नदी है ये? ये है गंगा नदी। और एक नदी गंगा की सहायक है, उसका नाम है हुगली नदी। ये गंगा की सहायक आ गई, उसका नाम है हुगली नदी। इसका नाम क्या हो गया? हुगली नदी। तो ये हुगली भी डेल्टा बनाएगी और गंगा नदी भी डेल्टा डेल्टा बनाएगी। सही है ना? ये डेल्टा बना रही है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे एक द्वीप है, इसका नाम है न्यूमूर द्वीप। इस द्वीप का नाम क्या है? इस द्वीप का नाम है न्यूमूर द्वीप। यह है न्यू मूर द्वीप।
तो ये न्यूमूर द्वीप बांग्लादेश और भारत दोनों के बीच में विवादित है दोस्तों। क्या कहा मैंने? ये है इधर वाला तो है बांग्लादेश और ये है पश्चिम बंगाल, तो इस दोनों के बीच में है ना। तो न्यूमूर द्वीप भारत और बांग्लादेश के मध्य एक विवादित द्वीप है जो कि गंगा नदी और हुगली नदी के डेल्टा क्षेत्र में स्थित है। क्या है ये? गंगा नदी और हुगली नदी के डेल्टा क्षेत्र में स्थित द्वीप का नाम है न्यूमूर द्वीप। इसके बारे में हम लिख लेते हैं दोस्तों, आ जाओ मित्रों। न्यूमूर द्वीप कहाँ स्थित है भाई? यह न्यूमूर द्वीप लिखो, यह द्वीप, यह द्वीप भारत व भारत व बांग्लादेश, यह द्वीप भारत व बांग्लादेश के, भारत व बांग्लादेश के मध्य एक विवादित द्वीप है। क्या है भाई? यह एक विवादित है ना भाई, दोनों नदियों के मध्य है, विवादित द्वीप है। किस किस देशों के बीच में है? भारत के और बांग्लादेश के मध्य विवादित द्वीप है। क्यों है? क्योंकि ये, क्योंकि यह, और हाँ इसकी कहानी है, यह द्वीप, यह द्वीप हुगली नदी व गंगा नदी के डेल्टा क्षेत्र में स्थित है। यह द्वीप लिखो भाई, हुगली नदी, यह नदी हुगली नदी कहाँ है? हुगली नदी पश्चिम बंगाल में। हुगली नदी व गंगा नदी, गंगा कहाँ से बह रही है? भारत में बहने के बाद पश्चिम बंगाल में जाती है। तो हुगली नदी व गंगा नदी, गंगा नदी के डेल्टा क्षेत्र में स्थित है। गंगा नदी के डेल्टा क्षेत्र में स्थित द्वीप है, डेल्टा क्षेत्र में स्थित है भाई, डेल्टा क्षेत्र में, डेल्टा क्षेत्र में स्थित है। ठीक है, तो बताओ मित्रों, ये न्यूमूर द्वीप कहाँ स्थित है? न्यूमूर द्वीप पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के बीच में स्थित है और यह द्वीप भारत और बांग्लादेश के मध्य एक विवादित द्वीप है भाई। ठीक है, तो इसके नीचे आता है अपना पश्चिम बंगाल। ये देखो, ये न्यूमूर द्वीप यहाँ पे है ना भाई, यहाँ से गंगा आ रही है और यहाँ से हुगली आ रही है, दोनों का डेल्टा ही सेक्टर यहाँ पे है, है ना, इसलिए ये द्वीप विवादित हो गया। तो आ जाओ मित्रों, इसके बाद न्यूमूर के बाद में कौन सा द्वीप है? सागर द्वीप। तो सागर द्वीप है पश्चिम बंगाल में। ठीक है, बताओ सागर द्वीप कहाँ है लाल और लालियो? अब पढ़ते हैं दूसरा हम सागर द्वीप। दूसरा हम पढ़ते हैं सागर द्वीप।
सागर द्वीप पढ़ रहे हैं दोस्तों, है ना? अब बताओ सागर द्वीप कहाँ स्थित है? सागर द्वीप पश्चिम बंगाल के तटवर्ती सीमा में स्थित है। पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र में स्थित है। और ये सागर द्वीप है ना, इसी द्वीप के ऊपर भारत का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल स्थित है। भारत का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भी प्रसिद्ध है। उस तीर्थ स्थल का नाम है दोस्तों गंगा सागर तीर्थ स्थल। क्या नाम है? गंगा सागर तीर्थ स्थल। तो मित्रों आपसे पूछे बताओ गंगा सागर तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है? तो गंगा सागर तीर्थ स्थल है दोस्तों पश्चिम बंगाल में। और किस द्वीप पे स्थित है? सागर द्वीप पे स्थित है। तो मित्रों इसकी कहानी लिखो। यह द्वीप यह द्वीप पश्चिम बंगाल में स्थित है। यह द्वीप पश्चिम बंगाल की या पश्चिम बंगाल के पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र में स्थित है। तटीय क्षेत्र में स्थित है। तटीय क्षेत्र में स्थित है। ठीक है? और सागर द्वीप है ना, सागर द्वीप पे ही लिखो, इसी सागर द्वीप पर, सागर द्वीप पर भारत का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल स्थित है। भारत का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल स्थित है, उसका नाम है दोस्तों गंगा सागर तीर्थ स्थल। सागर द्वीप पर भारत का प्रसिद्ध, भारत का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल स्थित है। एक तीर्थ स्थल है, कौन सा स्थल है दोस्तों? भारत का एक तीर्थ स्थल है जिसका नाम गंगा सागर तीर्थ स्थल। क्या नाम है इसका? इसका नाम है गंगा सागर, गंगा सागर तीर्थ स्थल। तो मित्रों बताओ गंगा सागर तीर्थ स्थल कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल में पड़ता है। पश्चिम बंगाल में भी कहाँ पड़ता है? सागर द्वीप के ऊपर पड़ता है भाई ये, ठीक है। यदि आपको घूमने की इच्छा होवे, तीर्थों की नगरी जाना हो, पुष्कर घूमने घूमने में क्या है, कभी बाहर भी जाके देखो बाहर क्या हो रहा है। मित्रों जब अंडे के अंदर बच्चा होता है तो बच्चा देखता है कि अपनी दुनिया इतनी सी है, गोल है, है ना भाई, छोटी सी दुनिया है। जब वही अंडा उससे बाहर आता है, अरे अंडे से जब बच्चा बाहर आता है तो उसे दुनिया बहुत बड़ी लगती है ना। ठीक उसी प्रकार अपने अजमेर को छोड़ के देखो, दुनिया बहुत खूबसूरत है, है ना। तो मित्रों ये है गंगा सागर तीर्थ स्थल, कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे? इसके बाद पढ़ेंगे दोस्तों न्यूमूर द्वीप हो गया, सागर द्वीप हो गया, अब आता है व्हीलर द्वीप, ठीक है। अब क्या आता है अपना? अब आता है मित्रों व्हीलर द्वीप। हेडिंग लगाओ व्हीलर द्वीप, तीन नंबर है नहीं है?
देखो, व्हीलर द्वीप की एक बहुत अच्छी कहानी बताता हूं मैं आपको। व्हीलर द्वीप, इसको आपको इंपॉर्टेंट लगाना है और ये एग्जाम में पूछा जाता है भाई, हर बार पूछा जाता है। इसकी कहानी थोड़ी सुनो आप, देखो है ना प्यारे मित्रों, एक दक्षिण में एक आदमी था, दक्षिण भारत में, उसका नाम था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। क्या था? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जो भारत का राष्ट्रपति भी बना था एक समय, है ना, आप सबको पता है। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन का अधिकांश समय यदि किसी द्वीप पे बीता तो वो द्वीप था व्हीलर द्वीप। क्या कहा मैंने? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने अपने जीवन का अधिकांश समय यहीं बिताया था, इसी द्वीप पे। ये द्वीप कौन सा है? ये द्वीप है व्हीलर द्वीप। और इसी द्वीप पे रहते हुए एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने किताब लिखी थी, उस किताब का नाम था माई जर्नी, मेरी यात्रा। कौन सी किताब लिखी दोस्तों? माई जर्नी, और हिंदी में बोलते हैं मेरी यात्रा। Missile man of India, Bharat में मिसाइलों का जनक कौन था? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम था। तो मिसाइलों का जनक है और वो मिसाइलों का प्रक्षेपण भी करता है। मिसाइल देखना, नाम सुनना, आपके मन में आता होगा ये मिसाइल क्या है साड़ी, है ना। अरे मेरे मित्रों, ये मिसाइल देखना, नाग, त्रिशूल, पृथ्वी, ये नहीं है कि नाम नहीं सुना आपने, ये सभी मिसाइल ही तो है। तो एक मिसाइल थी दोस्तों, उसका नाम था पृथ्वी। क्या नाम था? पृथ्वी। जब पृथ्वी मिसाइल का डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने इसी व्हीलर द्वीप से प्रक्षेपण किया तो पृथ्वी मिसाइल साली ऊपर तो नहीं गई और बाहर समुद्र में तो नहीं गई और वापिस जाके इसी द्वीप पे गिर गई। ओले, आप पटाखो छोड़ा, सपोज करना हम जब रॉकेट छोड़ते हैं, जैसे ये रॉकेट है, ठीक है, ये रॉकेट है, रॉकेट की बत्ती लगाई, रॉकेट की बत्ती लगाई, आप सोचा कि वो आगे जाए, है ना भाई, बढ़ के जाए, पर वो बेटो पबड़ी कौन जाए, पाचा आ जाए, मतलब उल्टा होता है क्या? उल्टा उल्टा नहीं होता क्या कभी कभार? कभी कभार उल्टा भी होता है दोस्तों। हम चाहते हैं हम आरएस का पेपर पास कर लेंगे, लेकिन वो होता ही नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए कभी कभार उल्टा भी हो जाता है ना। रॉकेट को हम भेजना तो उधर चाह रहे हैं और साला पता नहीं किस्मत खराब हो तो रॉकेट का मुंह इधर रहे, अपने को पता ही नहीं चले और अपने उम्र ही आ जाए रॉकेट, है ना। ठीक उसी प्रकार जब डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने एक मिसाइल पृथ्वी का प्रक्षेपण किया तो वो पृथ्वी मिसाइल वहां से जाके वापस वहीं पे गिर गई। तो उसी की याद में व्हीलर द्वीप पे एक पॉइंट बना हुआ है, उसका नाम है पृथ्वी पॉइंट। क्या नाम बताया मैंने? पृथ्वी पॉइंट, ठीक है। और एक बात और सुनो, जब एपीजे अब्दुल कलाम तो स्वर्गवास हो गया, मतलब एपीजे अब्दुल कलाम शांत हो गया, मृत्यु को प्राप्त हुए, है ना भाई। जब वो शांत हो गए, उनकी मृत्यु हो गई, तो इस व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या रख दिया गया? एपीजे अब्दुल कलाम की याद में व्हीलर द्वीप का नया नाम रख दिया दोस्तों कलाम द्वीप। क्या रख दिया? कलाम द्वीप। वैसे पूरा बोलना चाहो तो पूरा बोल दो, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप नया नाम रख दिया इसका। मित्रों आपसे पूछे बताओ व्हीलर द्वीप का वर्तमान में नया नाम क्या है, तो आपको बताना डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप है। ठीक है, तो इसके बारे में लिखो मित्रों। यह द्वीप यह द्वीप यह द्वीप ओडिशा में, ओडिशा राज्य में स्थित भुवनेश्वर नगर के पास स्थित। देख लो, ये व्हीलर द्वीप है ना, ये ओडिशा है, ओडिशा के पास यहाँ पे एक नगर है, उसका नाम है भुवनेश्वर, है ना, तो भुवनेश्वर के पास स्थित है भाई ये। यह द्वीप यह द्वीप ओडिशा राज्य में, ओडिशा राज्य में, ओडिशा राज्य में भुवनेश्वर नगर के, ओडिशा राज्य में स्थित, ओडिशा राज्य में स्थित भुवनेश्वर, बहुत स्मार्ट सिटी है भाई भुवनेश्वर। ओडिशा राज्य में स्थित भुवनेश्वर शहर के निकट, भुवनेश्वर शहर के निकट, भुवनेश्वर शहर के निकट तटीय भाग में, तटीय भाग में स्थित है, तटीय भाग में स्थित है। क्या कहा दोस्तों? यह द्वीप ओडिशा राज्य में स्थित भुवनेश्वर शहर के निकट तटीय भाग में स्थित है, तटीय भाग में स्थित है। और इसी द्वीप पे कलाम साहब ने अपने जीवन का अधिकांश समय व्यतीत किया था। लिखो, इसी द्वीप पर एपीजे अब्दुल कलाम साहब, कलाम साहब ने, एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने अपने जीवन का, अपने जीवन का अधिकांश समय व्यतीत किया था। अपने जीवन का अपने जीवन का अधिकांश समय व्यतीत किया और एक बुक का भी विमोचन किया और एक बुक भी लिखी यहीं रह के उसने। उस बुक का नाम था माई जर्नी, हिंदी में कहते हैं मेरी यात्रा। अधिकांश समय व्यतीत किया और और इसी द्वीप पर रहते हुए, कलाम साहब की बात हो रही है भाई, इसी द्वीप पर रहते हुए, इसी द्वीप पर रहते हुए माई जर्नी माई जर्नी मतलब मेरी यात्रा मेरी यात्रा, माई जर्नी या मेरी यात्रा नामक पुस्तक लिखी थी। यह पुस्तक किसने लिखी थी? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने लिखी थी, सही है ना? और इसी द्वीप पे जब कलाम साहब पृथ्वी मिसाइल का प्रक्षेपण कर रहे थे तो वो पृथ्वी मिसाइल घूम के वापस वही गिर गई, इसीलिए इस द्वीप पे एक पृथ्वी पॉइंट भी स्थित है। व्हीलर द्वीप पर, व्हीलर द्वीप पर पृथ्वी पॉइंट स्थित है। कौन सा पॉइंट स्थित है? पृथ्वी पॉइंट स्थित है, ठीक है। व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या है? व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या है? जो यहाँ समय व्यतीत किया उसी के नाम पे है। नया नाम क्या है भाई? नया नाम है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, नया नाम क्या है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप है, है ना। तो दोस्तों अपना ये काम तो होता है पूरा। अब इसके बाद पढ़ेंगे हम श्री हरिकोटा द्वीप। ये श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश और इसके यहाँ है भाई, भारत का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है और इसी पे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, ठीक है। तो अगला है अपना, देख लो ये कौन सा है भाई? व्हीलर के बाद आता है श्री हरिकोटा द्वीप। आ जाओ लिखो, अब कौन सा लगाएगा? अब लगेगा दोस्तों तीन के बाद लगाओ चार नंबर। चार नंबर है श्री हरिकोटा द्वीप। चार नंबर के बाद क्या है? श्री हरिकोटा। एक बात बता दूं क्या, ये श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है और एक झील है पुलिकट झील, पुलिकट झील के सामने है। मतलब यहां पे है पुलिकट झील, कौन सी झील? यहां पे पुलिकट झील है और यहां पे एक द्वीप है, उसका नाम है हरिकोटा द्वीप। हरिकोटा द्वीप। देखो इस हरिकोटा द्वीप पे उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है, उसका नाम है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। यहां से उपग्रहों का विमोचन किया जाता है, उपग्रहों को छोड़ा जाता है। यदि अपने को सैटेलाइट स्थापित करने हैं अंतरिक्ष में तो वो कहाँ से छोड़े जाते हैं मित्रों? वो छोड़े जाते हैं यहाँ से, श्री हरिकोटा द्वीप से। श्री हरिकोटा द्वीप में क्या है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है, वहां से उपग्रहों का प्रक्षेपण किया जाता है। ठीक है, एक डालते हैं इसको। आ जाओ मित्रों, इसकी शुरुआत करते हैं बहुत अच्छे से। श्री हरिकोटा द्वीप, यह द्वीप, यह द्वीप, यह द्वीप कहाँ है भाई? <coughs> यह द्वीप आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु की, तमिलनाडु की सीमा पर स्थित एक झील है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश की सीमा पर स्थित झील, सीमा पर स्थित झील, उसका नाम क्या है? पुलिकट झील। क्या नाम है इसका? इसका नाम है पुलिकट झील। तो मित्रों पुलिकट झील के पास में एक द्वीप है, उसका नाम है, यह है पुलिकट झील। आंध्र प्रदेश में तमिलनाडु की सीमा पर स्थित पुलिकट झील के पास स्थित है। ठीक है, इसी हरिकोटा द्वीप के ऊपर लिखो भाई, हरिकोटा द्वीप, हरिकोटा द्वीप पर, हरिकोटा द्वीप पर अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, उसका नाम है श्री वो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। हरिकोटा द्वीप पर सतीश धवन सतीश धवन सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। मित्रों, सतीश धवन अंतरिक्ष, देखो, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, इस केंद्र से, सतीश धवन केंद्र से, सतीश धवन से, सतीश धवन से क्या होता है मित्रों? सतीश धवन से उपग्रहों का प्रक्षेपण किया जाता है। सतीश धवन से अंतरिक्ष में उपग्रह छोड़े जाते हैं। अंतरिक्ष में अंतरिक्ष में उपग्रह छोड़े जाते हैं। अंतरिक्ष में उपग्रह छोड़े जाते हैं मित्रों। कहाँ से छोड़े जाते हैं? श्री हरिकोटा द्वीप पे स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से उपग्रहों का प्रक्षेपण किया जाता है। ठीक है, तो ये होता है अपना हरिकोटा द्वीप। हरिकोटा द्वीप के बाद में क्या है दोस्तों? हरिकोटा द्वीप के बाद में है मित्रों पंबन द्वीप। पंबन द्वीप और इसके बाद में है कच्छादीव द्वीप। तो पहले आ रहा है पंबन द्वीप। इस पंबन द्वीप को थोड़ा मैं और थोड़ा डिटेल पढ़ूंगा दोस्तों। तो पंबन द्वीप को मैं थोड़ा और खोल के दिखाऊंगा आपको, ये कैसा दिखता है अंदर से। पंबन द्वीप इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, इसको थोड़ा इसका अलग चित्र बना के देखते हैं। क्या बनाते हैं? पंबन द्वीप। दोस्तों जैसा कि आप सबको विदित है, ये अपना प्यारा भारत है। सबको पता है क्या? सबको पता है भाई। और मैं अब बना रहा हूं केवल मात्र पंबन द्वीप, थोड़ा बड़ा करूंगा। ये लो भाई, ये हो गया अपना भारत। ठीक है दोस्तों, आप सबको पता है कर्नाटक में यहां पे एक बंदरगाह है, उसका नाम है मैंगलोर बंदरगाह। क्या नाम है? मैंगलोर बंदरगाह। और यहां तमिलनाडु में एक बंदरगाह है, उसका नाम है चेन्नई बंदरगाह। क्या नाम है? चेन्नई बंदरगाह। ठीक है ना। और यहां पे एक द्वीप है, उसका नाम है पंबन द्वीप।
यहाँ पे एक द्वीप है, उसका नाम है पंबन द्वीप। जो यहाँ पे राम सेतु, आप सबको पता होना चाहिए, पंबन द्वीप और एक द्वीप है तलाई मन्नार द्वीप, और इसी पे है एक राम सेतु और इसी पे है एक पाक जल संधि। भारत की तरफ़ जो द्वीप है उसका नाम तो है पंबन द्वीप, और श्रीलंका की तरफ़ एक जो द्वीप है उसका नाम है तलाई मन्नार द्वीप। नाम लिख दो इसका। ये द्वीप कौन सा है? पंबन। और ये द्वीप कौन सा है? तलाई मन्नार द्वीप। तलाई तलाई मन्नार द्वीप। यह है दोस्तों तलाई मन्नार द्वीप। आप सबको पता है, आपने जीवन में रामायण तो देखी होगी। अरे मित्रों, आपने रामायण देखी, जब भगवान श्री राम भारत से श्रीलंका जाते हैं तो वो तमिलनाडु के इसी स्थान पंबन द्वीप पे एक मंदिर का निर्माण करते हैं। प्यारे मित्रों, आपने कभी रामायण नहीं देखी तो आपने जीवन में कुछ नहीं देखा। लाल और लाली और रामायण तो देखा करो कम से कम। और रामायण में बहुत सारी चीजें हैं जो अपने जीवन, दैनिक जीवन में अपने को बहुत कुछ सिखा के जाती है मेरे दोस्तों। अरे मत भागवत गीता वगैरह पढ़ने की नहीं बोल रहा हूं मैं तो, मैं तो रामायण देखने की बोल रहा हूं, ठीक है। तो रामायण जब देखी तो रामायण में भगवान श्री राम भारत से, भगवान श्री राम भारत से जब श्रीलंका जाते हैं तो इसी पंबन द्वीप पे एक मंदिर का निर्माण करते हैं दोस्तों। उस मंदिर का नाम क्या है? रामेश्वरम। क्या कहा भाई, वो मंदिर है रामेश्वरम, जहां आज भगवान शिव का बहुत बड़ा शिवलिंग भी है और ये रामेश्वरम तीर्थ स्थल भी है। ये भाई साहब देखने के लिए मतलब पर्यटक स्थल, बहुत बड़ा पर्यटक स्थल है, धार्मिक स्थल है। भगवान श्री राम है ना भाई, तो धार्मिक संगठनों का बहुत बड़ा औचित्य है यहाँ पे, ठीक है। तो आपके ध्यान में होना चाहिए, इसी पंबन द्वीप के पास एक तीर्थ स्थान है, उसका नाम है रामेश्वरम। क्या है? रामेश्वरम। तो मित्रों, जब भगवान श्री राम भारत से श्रीलंका जा रहे थे तो रास्ता बनाया, यहाँ पे तो जल था ना भाई, पूरा ही पूरा जल था। तो राम जी की सेना वाले कौन है? हनुमान जी, वानर। उनको कहा भाई रास्ता बनाओ, तो वो सेना को लगा दिया और सेना छोटे छोटे मोटे मोटे पत्थर उठा के डाल रही है समुद्र में और यहाँ पे एक मार्ग का निर्माण कर दिया। ये क्या हो गया? एक मार्ग बन गया। तो दोस्तों इस मार्ग को क्या बोलते हैं रे? दोस्तों इस मार्ग को बोलते हैं राम सेतु। कौन सा सेतु? इसे बोलते हैं राम सेतु।
ये है राम सेतु। ये राम सेतु क्यों है भाई? अरे दोस्तों, राम जी के लिए बनाया है यार। राम जी जब भारत से श्रीलंका जा रहे हैं तो भारत को श्रीलंका से जोड़ने वाला है, इसलिए सेतु बोलते हैं। राम जी जा रहे हैं इसलिए राम बोल रहे हैं, जोड़ रहा है इसलिए सेतु बोलते हैं। तो राम सेतु कहाँ है? पंबन द्वीप से तलाई मन्नार द्वीप के बीच में जो सेनाओं के द्वारा, हनुमान जी की सेना के द्वारा रास्ते का निर्माण किया गया, वो रास्ता आज क्या कहलाता है? राम सेतु कहलाता है। ठीक है, वो राम सेतु कहलाता है। और प्यारे मित्रों, आपको ये भी जानकारी में होना चाहिए, राम सेतु के इधर क्या है? इधर है दोस्तों मन्नार की खाड़ी। क्या है? इसका नाम है मन्नार की खाड़ी। लिख दो भाई, ये दिख नहीं रहा क्या? इसका नाम है मन्नार की खाड़ी। इसका नाम क्या है दोस्तों? मन्नार की, मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी। दोस्तों मन्नार की खाड़ी की एक विशेषता बता दूं क्या आपको मैं? अरे ये मन्नार की खाड़ी, यहाँ जेवो, यहाँ पे बहुत छोटे मोटे जीव जंतु पाए जाते हैं, मतलब सेवाल, हरित सेवाल, लाल हरित सेवाल, बहुत सारे छोटे मोटे जीव जंतु पाए जाते हैं, मछलियाँ बहुत पाई जाती है, है ना भाई। इसलिए जैव संरक्षित क्षेत्र है ये मन्नार की खाड़ी, जैव संरक्षित क्षेत्र है और ये पर्यावरण प्रेमियों का बहुत बड़ा स्थल है ये, है ना, मन्नार की खाड़ी। ठीक है भाई, ये मन्नार की खाड़ी हो गई। और इधर वाला इलाका क्या है रे दोस्तों? ये इधर तो बंगाल की खाड़ी है ना, आप सबको पता है। उधर आ गई ये पूरी, ये पूरी आ गई पूरी बंगाल की खाड़ी। ये कौन सी है? बंगाल की खाड़ी, सही है ना। तो आपको बता दो, मन्नार की खाड़ी को और बंगाल की खाड़ी को, जब मैं एक बात बता दूं आपको दोस्तों, जब ये है बंगाल की खाड़ी, कौन सी है? बंगाल खाड़ी। और देखो ये आ गई भाई, बहुत बड़ी है ये तो बंगाल की खाड़ी है, ठीक है। और ये छोटी सी है एक मन्नार की खाड़ी, ये है मन्नार की खाड़ी। तो ये भी जल है और ये भी जल है। दो जलों को जब कोई भूमि जोड़ती है, दो जलों को कोई चीज जोड़ती है, तो उसे बोलते हैं जल संधि। क्या बोलते हैं? जल संधि। तो दोस्तों बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से ये जल संधि जोड़ रही है ना, ये टुकड़ा जो जोड़ रहा है ना ये वाला, इसे क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे पाक जल संधि। क्या बोलेंगे?
पाक जल संधि। अब आपके दिमाग में आएगा, यार ये पाक क्या है? और ये पाक पाकिस्तान वाला नहीं है। <clears throat> ये पाक पाकिस्तान वाला नहीं है दोस्तों। पाक का मतलब होता है शुद्ध। शुद्ध होता है भाई, शुद्ध, बिल्कुल पूर्ण रूप से शुद्ध, साफ़ सुथरा। इसका अर्थ क्या होता है? शुद्ध। पाक का मतलब है शुद्ध या साफ़। ये पाक जल संधि जब मैं छोटा था आपके जैसे तो मैं पढ़ता ये पाक जल संधि बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। मैंने चित्र तो देखा ही नहीं कहीं, ऐसी किताबों में रटता जैसे आप रट रहे हो। अब मेरे थोड़ी समझ उत्पन्न हुई तो मैं चित्र बना के समझने लग गया और मेरे दिमाग में आया, ये पाक पाकिस्तान है क्या? नहीं, ये पाक पाकिस्तान नहीं है दोस्त। पाक का अर्थ होता है शुद्ध, पाक का अर्थ होता है शुद्ध या साफ़, ठीक है? तो इसी पेज पर आओ वापिस। यहाँ पे यहाँ पे जो एक, यहाँ पे एक जल संधि बन रही है ना, इस जल संधि का नाम क्या है दोस्तों? पाक जल संधि। पाक जल संधि। तो आपको ये पता होना चाहिए पाक जल संधि किस किस को जोड़ती है और किस को अलग करती है। ये पाक जल संधि बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। पाक जल संधि बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से तो जोड़ती है और भारत को श्रीलंका से अलग करती है। अरे जल संधि का मतलब ही यही होता है, भूमि के भाग को तो अलग करती है और जल को वो जोड़ती है। तो देखो बंगाल की खाड़ी के जल को मन्नार की खाड़ी के जल से जोड़ रही है और भारत को श्रीलंका से अलग कर रही है। ठीक बात है ना? बिल्कुल ठीक बात है। तो एक बात बताऊं क्या, एक 2003 की बात है, हाँ 2003 की बात है, और अपने भारत को प्रधानमंत्री हो साहब अटल बिहारी वाजपेयी। कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी बीजेपी का बहुत बड़ा मारती था, आप सबको पता होना चाहिए। जब उसके मन में आया, किसके मन में आया? मेरे ये तुम्हारे? नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी जी के मन में आया, यार अब क्या करें कि जब मैंगलोर बंदरगाह से अपना कोई जहाज है उसको चेन्नई जाना है, <clears throat> Mumbai, Mumbai मतलब ये है मैंगलोर बंदरगाह से चेन्नई जाना है तो यहाँ से जहाज जाएगा, इतना घूम के आएगा। और यहाँ पे पाकिस्तान का एक बंदरगाह पड़ता है, उसका नाम है कोलंबो बंदरगाह। पानी भेज दो ना यार। एक बंदरगाह आता है कोलंबो बंदरगाह। ये कोलंबो बंदरगाह कहाँ पड़ता है? यहाँ पड़ता है दोस्तों, पाकिस्तान का ये वाला इलाका है ना, यहाँ एक बंदरगाह है, उसका नाम है कोलंबो बंदरगाह। क्या नाम कहा मैंने दोस्तों? कोलंबो बंदरगाह। तो दिखेगा नहीं इससे तो।
यहाँ पे है कोलंबो बंदरगाह, कोलंबो बंदरगाह। जब यहाँ से जहाज आएगा तो इधर तो राम सेतु है, राम सेतु के अंदर तो रास्ता है, यहाँ से जहाज जा ही नहीं सकेगा। यहाँ से फिर वो घूम के कोलंबो बंदरगाह रुकेगा, चाय वाणी पिएगा। आप भी देखो अपना गांव श्रीनगर अजमेर आवा तो रास्ता में बड़लिया घाटी पार कर आवा तो चाय पानी पीना ही पड़ा रास्ता में। गुलाबबाड़ी आते हुए हमने को चाय पीना पड़ता है, कभी राजा साहब लाके चाय पानी पीना पड़ता है ना भाई। ठीक उसी प्रकार बेंगलोर से जब चेन्नई जा रहा है तो बहुत दूरी पड़ती है यार ये, यहाँ से आके वो चाय पानी तो पिएगा बेचारा बीच में। ये कोलंबो बंदरगाह गया, यहाँ पे आते हैं चाय ले लो, चाय लो, नाश्ता पानी वो ले लो, पानी पूरी पी लो, कुछ भी खा लो, है ना भाई। तो यहाँ आके वो आराम करता है जहाज वाला। तो जहाज वाला आराम करेगा तो इसका तो कारोबार बढ़ेगा ना भाई, इसका काम धंधा बहुत अच्छा चलेगा। जैसे मुझे दिल्ली जाना है तो जयपुर जाके होटल में रुकना पड़ेगा ना मेरे को, लेट हो जाऊंगा तो मैं। ठीक उसी प्रकार यहाँ से कोई जहाज निकला है तो कोलंबो बंदरगाह पे वो रुकेगा, आराम करेगा, गेस्ट हाउस में जाएगा, उसका प्रयोग करेगा और उसके बदले में उसको पैसे भी देगा भाई। तो बहुत अच्छी इकोनॉमी बढ़ रही है कोलंबो बंदरगाह की। तो तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के मन में आया, यार इतना रुपया जा रही है श्रीलंका करने, आप एक काम करा, राम सेतु ने तोड़ देवा साला ना। क्या कहा? राम सेतु को तोड़ देते हैं और अपना जहाज यहां से सीधा चेन्नई चला जाएगा, और यदि अपने ड्राइवरों को कहीं रुकना भी है तो अपना केरल यहां रुक जाएगा, तमिलनाडु में रुक जाएगा, आंध्र प्रदेश में रुक जाएगा, तो पैसे अपने ही तो बचेंगे। अरे पिया तो घर का घर में रह जाए ना, पिया बारह कौन जावे अपना भी वजह दिमाग लगाइयो बे, और दिमाग लगाइयो तो भाई योजना कौन सी दोस्तों, वो योजना थी, उसका नाम था सेतु समुद्रम योजना। क्या नाम है योजना का? सेतु सेतु समुद्रम योजना। सेतु समुद्रम योजना शुरू, उसके मन में ये आया भाई, उसके मन में आया और विचार किया गया। विचार करने से पहले इस योजना को स्थगित कर दिया गया। किस योजना को स्थगित कर दिया गया? सेतु समुद्रम योजना को स्थगित कर दिया गया। अरे बहुत बड़ो काम हो गयो। तो सेतु समुद्रम योजना को स्थगित क्यों किया गया? इसके पीछे दो तीन चार कारण है भाई, आप सबको बता दूं क्या मैं। यदि यदि हम इस राम सेतु को तोड़ेंगे, यदि हम राम सेतु को तोड़ेंगे तो भारत के अंदर धार्मिक संगठन इसका विरोध करेंगे, पहली बात। और दूसरी बात, यहां से कोई जहाज यहां से जाएगा, मन्नार की खाड़ी होते हुए जाएगा, तो मन्नार की खाड़ी तो जैव संरक्षित क्षेत्र है भाई। अरे जीवों का बहुत बड़ा क्षेत्र है ये तो, यहाँ पे जीव बहुत जंतु, जीव जंतु बहुत पाए जाते हैं, सेवाल हरित सारे पाए जाते हैं यहाँ।
पिलगी, ठीक है। तो पर्यावरण प्रेमी भी इसका विरोध करेंगे और श्रीलंका इसका प्रचार कर देगा कि भारत वाले राम सेतु को तोड़ रहे हैं और मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी में जो से, जो जीव है ना, उसका भी विनाश कर रहे हैं। तो पारिस्थितिकी का असंतुलन हो जाएगा, संतुलन बिगड़ जाएगा। ये कौन कहेगा? श्रीलंका इसका प्रचार कर रहा है। तो पहला कारण है कि धार्मिक, भारत के धार्मिक संगठन इसका विरोध करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि राम जी अपने धर्म से, अपने धर्म से संबंधित है भाई। हम हिंदू धर्म के हैं ना, तो हिंदू धर्म के राम जी थे, तो भारत के, भारत के धर्म प्रेमी इनका विरोध करेंगे, धार्मिक संगठन इसका विरोध करेंगे, और दूसरी बात पर्यावरण प्रेमी भी इसका विरोध करेंगे। और तीसरी बात, यहां से कोई जहाज जा रहा है तो कोलंबो के बंदरगाहों को तो इकोनॉमी बढ़ रही है, उसके तो पैसा आ रहा है ना, उसका तो विकास हो रहा है। तो श्रीलंका नहीं चाहेगा कि ये राम सेतु को तोड़े और यहाँ आने वाले जहाज ऐसे निकल जावे। अरे ये मार्ग अपने ही काम का नहीं है, ये सबका हो जाएगा। देखो इधर यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, सारे जो देश है ना इधर से आएंगे और कोलंबो नहीं जाएंगे। फिर वो यदि उसको मलेशिया इधर जाना है, कहीं बांग्लादेश, म्यांमार जाना है, तो वो यहाँ से निकल जाएगा ना, इसलिए घाटा होगा श्रीलंका को। तो इसका श्रीलंका भी इसका विरोध कर रहा है। तीन कारण हो गए ना, बस, तो तीन कारण बहुत है। बताओ मित्रों, सेतु समुद्रम योजना किस कारण फेल हुई? क्योंकि भारत के धर्म प्रेमी लोगों ने इसका विरोध किया, पर्यावरणविदों ने इसका विरोध किया और श्रीलंका ने भी इसका विरोध किया। और क्यों किया वो मैंने आपको लॉजिक बता दिया, ठीक है। तो ये पंबन द्वीप होता है। पंबन द्वीप के बारे में कुछ हम लिखते हैं दोस्तों, आ जाओ। हम लिखते हैं पंबन, हम लिखते हैं दोस्तों पंबन द्वीप, पंबन द्वीप। यह द्वीप, यह द्वीप तमिलनाडु के तट में स्थित है। यह द्वीप तमिलनाडु के तट पर स्थित है, तमिलनाडु के तट पर स्थित है, ठीक है। इसी द्वीप पे रामेश्वरम स्थित है। इसी द्वीप पर, इसी द्वीप पर रामेश्वरम, रामेश्वरम स्थित है, ठीक है। और पंबन द्वीप और तलाई मन्नार द्वीप, दोनों द्वीपों के बीच को जो जोड़ने वाला रास्ता है उसे हम राम सेतु कहते हैं। ये देखो ना, आपको दिखाया फिर मैंने, ये पंबन द्वीप ये है और तलाई मन्नार द्वीप ये है। तो पंबन द्वीप और तलाई मन्नार द्वीप के बीच जो रास्ता है उसे क्या कहते हैं?
लिखो, पंबन द्वीप, पंबन द्वीप व तलाई मन्नार द्वीप, पंबन द्वीप व तलाई मन्नार द्वीप, तलाई मन्नार द्वीप को जोड़ने वाला रास्ता, को जोड़ने वाला रास्ता, जोड़ने वाला रास्ता या मार्ग क्या कहलाता है दोस्तों? वो कहलाता है दोस्तों राम सेतु। क्या कहलाता है? वो कहलाता है राम सेतु, सही है ना? और इसके बारे में क्या लिखे दोस्तों? राम सेतु हो गया अपना, इसके बारे में है ये राम सेतु, ठीक है, राम सेतु। अब आ जाओ, इसके अंदर बंगाल की खाड़ी है, ये है पाक जल संधि। दोस्तों पाक जल संधि किसे कहते हैं? पाक जल संधि मन्नार की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ती है। इसी के पास एक हेडिंग लगा लो आप, पाक जल संधि। हेडिंग क्या रहेगी अपनी? पाक जल संधि। देखो जल संधि का मतलब है, जल संधि जलों को तो जोड़ती है और भूमि के भाग को अलग करती है। क्या कहा मैंने? जल संधि जल को जोड़ती है और भूमि के भाग को अलग करती है, ठीक है। आ जाओ मित्रों, यह है जल संधि किस किस को जोड़ती है भाई? जल को जोड़ती है ना, तो बंगाल की खाड़ी को, यह बंगाल की खाड़ी को, बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है, मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है, मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है तथा भारत को श्रीलंका से अलग करती है, यह भी लिख लो। तथा भारत को पाक जल संधि, पाक जल संधि भारत को श्रीलंका से अलग करती है। किससे अलग करती है? श्रीलंका से अलग करती है, श्रीलंका से अलग करती है। तो ये पाक जल संधि अपनी पूरी हो गई। इसके बाद क्या बचा? ये कोलंबो तो बंदरगाह श्रीलंका का है, अपना कोई काम का ही नहीं है। और बचा अपनी सेतु समुद्रम परियोजना, सेतु समुद्रम योजना। अब मित्रों आप हेडिंग लगाओ सेतु समुद्रम योजना। क्या है? सेतु समुद्रम योजना, है ना भाई। योजना कौन सी है? सेतु समुद्रम योजना। सेतु समुद्रम योजना क्या थी मेरे दोस्तों? मैंने आपको विस्तार से बता दिया है कि चेन्नई बंदरगाह से मैंगलोर बंदरगाह के बीच की दूरी को कम करने के लिए इस परियोजना का उदय हुआ। ठीक है, लिख लो। चेन्नई बंदरगाह से, चेन्नई बंदरगाह से, चेन्नई बंदरगाह से, अरे बेंगलोर नहीं है, मैंगलोर है। बेंगलोर तो अलग चीज है और मैंगलोर बंदरगाह है। भारत में तेरह बड़े बंदरगाह है, छह बंदरगाह पश्चिम की तरफ, छह बंदरगाह पूरब की तरफ, कितने हो गए? बारह बंदरगाह। और एक बचा है कौन सा बंदरगाह? वो बंदरगाह बचा है वहां पे वो उसमें अंडमान निकोबार में है। तो हो गए तेरह बंदरगाह। ठीक है, चेन्नई बंदरगाह से मैंगलोर बंदरगाह के बीच की दूरी को कम करने के लिए, दूरी को कम करने के लिए, दूरी को कम करने के लिए इस पर इस परियोजना का उदय हुआ। इस इस परियोजना का उदय हुआ। और एक बात, यह परियोजना शुरू होने से पहले ही स्थगित कर दी गई। क्यों कर दी गई? वो तीन कारण थे। लिखो, इस परियोजना को, इस परियोजना को लागू होने से पहले ही, लागू होने से लागू होने से पहले ही स्थगित कर दी गई। स्थगित मतलब रोक दी गई, स्थगित कर दी गई। अब आपको पता होना चाहिए सेतु समुद्रम योजना किस वजह से शुरू हुई, इस वजह से शुरू हुई और इसको रोक दी गई। क्यों रोक दी गई? उसके पीछे भी तीन कारण है। एक तो है भारत के धर्म गुरु, मतलब भारत के जो धार्मिक संगठन है उसने विरोध किया। क्यों किया? क्योंकि ये राम जी के द्वारा बनाए गए रामेश्वरम मंदिर को भी तोड़ रहे हैं, ये तो अच्छी बात नहीं है। भारत के धार्मिक संगठनों ने विरोध किया, देखो, क्योंकि स्थगित करने के कारण है कि भारत के भारत के धार्मिक संगठनों ने विरोध किया विरोध किया। और दूसरा कारण है ये जैव संरक्षित क्षेत्र, जैसे आप मेरे को बोलोगे, आप मेरे को क्या बोलोगे, हम सभी मिलके बोलेंगे जाने ये है ना रणथंभौर अभ्यारण्य, इसके बीच में से सड़क निकालेंगे हम, तो ये कौन सी बात हो गई? तो वहाँ के, वहाँ पे जीव जंतु निवास कर रहे हैं, वहाँ पे घने जंगल है, पेड़ पौधे हैं, तो उनका तो बेचारे का क्या होगा, जीना आसान नहीं होगा ना, बड़ी कठिन कठिनाई से जीवन यापन करना पड़ेगा, तो अच्छी बात नहीं है ये। तो हम क्या लिखेंगे कि मन्नार की खाड़ी में पर्यावरणविदों ने इसका विरोध किया। लिख दो डायरेक्ट आप तो, पर्यावरणीय, पर्यावरणीय कारकों, पर्यावरणीय कारणों लिख दो, पर्यावरणीय कारणों से भी विरोध किया गया इसका। और तीसरा, श्रीलंका ने भी इसका विरोध किया, क्योंकि सभी अभी तो मेरी देखो यार, आज गांव में हमारी होटल बढ़िया चल रही है, हमारी होटल बहुत वीआईपी है, फाइव स्टार होटल है, और मेरे पड़ोसी को लग गया यार इसकी तो होटल बहुत अच्छी चल रही है, आप ही भी एक होटल खोल ला, तो मैं चाहूंगा क्या वो होटल खोल ले? नहीं, मैं तो उसको बोलूंगा अरे होटल मत बनावे, क्यों? अरे भूत है, रात का भूत आवे खावे, रात का भूत बोले चिल्लटी पड़े टे भूतनी आवे, सारी नाड़ मोड़ देला, ठीक <laughs> सही है ना। तो मैं कभी नहीं चाहूंगा कि मेरा वो भी आवे मेरे पास में और मेरा काम आधा बंटवारा कर लेवे। ठीक उसी प्रकार श्रीलंका के विरोध के कारण, लिख लो भाई, श्रीलंका के विरोध के कारण, श्रीलंका के विरोध के कारण, श्रीलंका के विरोध के कारण भी इसका स्थगित किया दिया गया। और एक अंतिम द्वीप बचा है, उसका नाम है कच्छादीव द्वीप। कौन सा द्वीप दोस्तों? उसका नाम है कच्छादीव द्वीप। तो कच्छादीव द्वीप आपने पढ़ा है क्या दोस्तों? वो मैं लिखा देता हूं एक बार आपको। देखो ये रहा, कहां है भाई? ये रहा, ये रो कच्छादीव द्वीप। ये कच्छादीव द्वीप भारत और श्रीलंका के बीच में विवादित द्वीप है, इसको भी लिख लो एक बार आप। कच्छादीव द्वीप अंतिम द्वीप है, कच्छादीव द्वीप। आपसे पूछ ले, बताओ कच्छादीव द्वीप किस किस देशों के बीच में विवादित है? यह द्वीप, यह द्वीप भारत व श्रीलंका के बीच, भारत व श्रीलंका के बीच, श्रीलंका के बीच एक विवादित द्वीप है, एक विवादित विवादित द्वीप है, विवादित द्वीप है। ठीक है, तो इसी के साथ दोस्तों अपना क्या पूरा होता है? इसी के साथ अपना भारत के द्वीपीय प्रदेश में बंगाल की खाड़ी के द्वीप पड़े, वो तट के निकट अंडमान निकोबार पूरा हो गया, और तट के देखो तट के दूरवर्ती अंडमान निकोबार पूरा हो गया, और तट के निकट वो सारे अभी जो मैंने करवाए वो भी पूरा हो गया। तो मित्रों बंगाल की खाड़ी के दूरवर्ती द्वीप और निकटवर्ती द्वीप अपने होते हैं पूरे। अब केवल और केवल अपना बचा है अरब सागर के निकटवर्ती द्वीप और अरब सागर के दूरवर्ती द्वीप, वो हम अगली क्लास में कर लेंगे। छोटा सा टॉपिक बाकी बचा है। आज के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। ठीक है मित्रों।